आज हम लेकर आए हैं बेसन के लड़ू बहुत आसान तरीका है यह देखने में जितने सुन्दर लग रहे हैं उतने ही खाने में यम्मी है आज के दिन लड़ू बनाना तो बनता ही है तो लेक्स टााट अवर रासिपी से लड़ू बनाने के लिए हम लेंगे एंब बेक बाउल पेसन वन स्मॉल बाउल पिसे हुई Н faithful groove है यह दाल इंगे हम आदा बाते ही घे डालेंगे बाकी कागी रखतेंगे जब गरम हो जाए तब इसमें हम दीरे-दीरे बेसन डालेंगे यह हमने बेसन डाल दिया है अब हम इसको चमच से हिलाते रहेंगे इसे आपको दीमी आज पर ही पकाना है घी और बेसन को अच्छे से मिक्स करें और चमच से इसको हिलाते रहें देखे इसका टेक्स्चर और कलर चेंज हो रहा है जब बेसन गरम होता है तो बहुत अच्छे खुस्पु आती है जब तक की बेसन से अलग नहीं पड़ जाए तब तक हम इसे चमर से हिलाते रहेंगे गैस की आच हम धिमी ही रखेंगे इसे 20-25 मिनित तक हिलाने के बाद इसका गी अलग होता है देखे यह हमारा गी अलग होने लगा है अब हम इसमें पचा हुआ गी था वो डाल देंगे और 5 मिनित तक हिलाते रहेंगे देखे देखे इसका टेक्स्चर एकदम चेंज हो गया है और कलर भी गोल्डन यल्लो हो गया है अब हम इसमें हमारे कटे हुए काजू बदाम के टुकडे रा लेंगे और एलची पाउडर 1 टेपल स्पून डाल देंगे अब हम इसे चमच से अच्छे से मिक्स कर देंगे इस तरह से देखे यह हमारा बेसन का टेक्स्चर रेडी है अब हम इसे दुसरे बरतन में निकाल देंगे और इसे ठंडा होने देंगे गरम बेसन में हम चिनी नहीं डालेंगे यह वन्ना चीनी गल जाती है और टेक्स्चर पतला हो जाता है इसलिए हमारा बेशन अच्छे से ठंडा हो गया है अब हम इसमें कसा हुआ सुखा नारियन डालेंगे वन स्मॉल बाल और पीसी हुई चीनी डालेंगे अगर आपके पास नारियन नहीं है तो आप उसको स्कीप भी कर सकते हो अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से मीक्स करने के बाद देखे, यह हमारा मिक्सचर रेडी है लड़ू बनाने के लिए थोड़ा सा मिक्सचर हाथ में ले और इसे गोल-गोल लड़ू का सेप देजिए इस तरह से देखे यह रेडी है अब हम इस पे बदाम का टुकड़ा लगाएंगे आप काजू या पिस्ता भी लगा सकते हो देखे हमारे बेशन के लड़ू रेडी है बहुत ही सुन्दर दिख रहे है खाने में भी उतने ही स्वादेश्ट है आप इसे जरूर बनाए और सबकी तारिफ पाए अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए हेल्प फूल बने तो जरूर लाइक करे कॉमेंट करे और आगे भी हमारी रेसिपी देखने के लिए हमारी चैनल को जरूर सब्सक्राइब करे थैंक यू फॉर वाचिंग